देखिए, बात करने जा रहे हैं हम Centripetal Acceleration की। Centripetal Acceleration की। हम जानते हैं जब बॉडी किसी सर्कुलर पाथ में मूव करती है तो उसकी डायरेक्शन ऑफ मोशन लगातार बदलता रहता है, भले उसकी स्पीड कांस्टेंट है। स्पीड बोले तो मान लिया आपकी गाड़ी का कांटा 10 पर है, बहुत कम कर दिया, 100 पे मान लेते हैं, 100 पे है तो 100 पे ही है, लेकिन आप लगातार हो ऐसे मूव करते जा रहे हो तो आपकी डायरेक्शन बदल रही है, तो वेलोसिटी चेंज हो रही है। तो वेलोसिटी चेंज होने की वजह से उसमें एक एक्सेलरेशन है जिसकी डायरेक्शन हमेशा सेंटर तरफ होती है, उसी को Centripetal Acceleration कहते हैं, या इसको रेडियल एक्सेलरेशन भी कहते हैं, रेडियल एक्सेलरेशन भी कहते हैं। जरा समझने की कोशिश करिएगा। हमने कहा magnitude of speed is constant, नाम मैं दूंगा we one we to. हाँ, जरा देखिए, ये एक बॉडी है जो सर्कुलर पाथ पे मूव कर रही है, ये सर्कुलर पाथ है। हमने यहां पर कहा suppose body is at the point A और here velocity is v one, velocity is v one, speed constant है, तो यहां पर वेलोसिटी किधर होती है? वेलोसिटी हमेशा टेंजेंट डायरेक्शन में होती है, तो यहां पर इसकी वेलोसिटी है we one, ये इसकी वेलोसिटी है। After time delta t body goes to point B, B पे पहुंच गए और यहां पर वेलोसिटी कितनी है, यहां पर we to है, और यहां से यहां तक बॉडी जब गई तो ये इसका है एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और ये इसका है लीनियर डिस्प्लेसमेंट, ये रेडियस है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अब मैंने क्या किया, इस we one we to और जो चेंज इन वेलोसिटी हुआ, ये चूंकि वेक्टर क्वांटिटी है इसलिए वेक्टर चढ़ा दिया, इसको हमने एक दूसरे डायग्राम से शो किया। देखो ध्यान से, ये we one था, हमने इस प्रकार से we one बनाया ऐसे, इसको माना हमने ए, ए, पी क्यू, ठीक है। अब देखिए, और ये we to था तो हमने ये we to बनाया, ये we to बनाया, और इनके बीच का एंगल कितना है, डेल्टा थीटा, और ये हुआ इनकी change in velocity delta V. ये डायग्राम समझ में आया कि we one से we to बनने में कितने एंगल से घुमा ये, we one से we to बनने में कितने एंगल से घुमा हुआ है, डेल्टा थीटा है ना, तो ये दोनों के बीच का एंगल डेल्टा थीटा होगा। अब क्वेश्चन ये उठता है कि श्रीमन ये कौन से हिसाब से आपने ऐड किया है, आपने तो टेल टेल जोड़ दी और हमको आपने बताया हो कि हेड से टेल जोड़ी जाती है। मैंने किया वही है, थोड़ा घुमा दिया आपको। कैसे, सुनिए ध्यान से। पहले we one बनाया हमने, ये we one बना। अब देखो we one में कुछ चेंज हुआ, कितना चेंज हुआ, डेल्टा we. जब वो डेल्टा we उसमें चेंज ऐड हो गया तो क्या हमको मिल गया, तो डेल्टा वी ये क्या है, डेल्टा वी कैसे ऐड होगा, इसकी हेड से डेल्टा वी ऐड हो गया, नहीं हो गया, और आपको जो फाइनली मिला वो क्या मिला, we to. बताया ये नहीं जाता है, बताया जाता है ये we one, ये we to और ये डेल्टा वी। स्टूडेंट का वेरी गुड। कोई ये नहीं पूछता है कि भाई साहब ऐड कैसे किए हो, ऐड तो गलत तरीके से आपने किया है, तो इसलिए हमने खुद ही बता दिया। अब देखो जरा ध्यान से, एक्चुअली जो आपकी V one V two velocity थी, पी क्यू, इसको आर मान लो, ये भी we, we one थी, ये इसका मैग्नीट्यूड क्या था, वो तो सेम था, आपने डायरेक्शन की वजह से वी वन वी टू माना है ना। अब जरा देखिए ध्यान से, अगर मैं ये O P one P two को ऐसे खिसका दूं, ऐसे कर दूं, तो इनके ये डेल्टा थीटा, ये भी डेल्टा थीटा, ओ पी वन ऐसे आए, ये जो ओ ए है ना ऐसे आएगा ना, आर अपान वी, और ये ऐसे आएगा, ये आर अपान वी, तो इसका इसका रेशियो, इसका इसका रेशियो इक्वल है और ये एंगल इक्वल है। देखो ध्यान से, ये जो आपका ओ ए बी है ना, इसको ऐसे घुमा दो तो ये ओ ए बी बन गया ऐसे, ओ ए बी, सही कहा मैंने, ये आर था, ये आर था, इनके बीच एंगल डेल्टा थीटा था। अब जरा इन दोनों डायग्राम को देखो, ये एंगल डेल्टा थीटा, ये एंगल डेल्टा थीटा, इस साइड का इस साइड का रेशियो we upon are, इस साइड का इस साइड का रेशियो we upon are, वो वी वन वी टू तो डायरेक्शन की वजह से आपने लिया है ना, तो एंगल इक्वल और साइड का रेशियो इक्वल, तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए। तो आप कहेंगे कि triangle O A B is similar triangle P Q R. जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है। तो देखिए इधर लिया हमने ओ ए और उसके सिमिलर लिया यहां पर पी क्यू, सही कहा। इधर लिखा हमने ए बी और उसके सामने लिखा क्यू आर। चूंकि ओ बी ओ ए के इक्वल है और पी क्यू पी आर के इक्वल है, इसलिए उसको लिखने की जरूरत नहीं है। ओ, ओ ए क्या है, we, sorry ओ ए है आर, पी क्यू है वी। देखो जो वी वन वी टू है वो आप कह रहे हैं body is moving with velocity v, because of the change in direction we are using V one V two. A B की लेंथ क्या है, delta S upon P Q है डेल्टा वी. तो यहां से डेल्टा वी की वैल्यू क्या हो गई, V upon R into delta S. दोनों तरफ हमने क्या किया, डेल्टा टी से डिवाइड कर दिया। फिर हमने कहा भाई delta T is very small, तो हमने किया limit delta T tends to zero. तो ये क्या बन गया, ये बन गया, कहाँ गया पेन, यहां लिखे दे रहे हैं, डायग्राम बना लिया है ना, ये बन जाएगा यहां पर limit delta t tends to zero delta v upon delta t is equal to v upon r into limit delta t tends to zero delta s upon delta t. ये आपका एक्सेलरेशन है, ये v upon are, ये आपकी वेलोसिटी है, तो a is equal to v square upon r. इसको इंस्टेंटेनियस वर्ड यूज कर सकते हैं। तो ये छोटा सा डेरिवेशन समझ में आ गई बात।